हेलो एवरीवन, आज solid state का सेकेंड लेक्चर है। इस लेक्चर में हम क्या डिस्कस करेंगे? क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड। इससे पहले हम क्या डिस्कस किए? क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होता है, एमरफस सॉलिड क्या होता है। हम क्या देखें, जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है वो क्या होता है, long range order. Long range order का मतलब क्या, जो इसका जो पार्टिकल्स हैं ये जो ऑर्डरली अरेंज रहेगा, ये बहुत दूर दूर तक क्या रहेगा, इसका सेम टाइप का अरेंजमेंट रहेगा, रेगुलर अरेंजमेंट बहुत दूर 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 तक एक ही जैसा रहेगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे, लॉन्ग रेंज ऑर्डर। तो लॉन्ग रेंज ऑर्डर कौन है, क्रिस्टलाइन सॉलिड। एमरफस सॉलिड क्या है, शॉर्ट रेंज ऑर्डर। ये चीज़ हम डिस्कस किए थे। तो जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है उसी का ज़्यादा फोकस है, उसी के बारे में इस चैप्टर में पढ़ते हैं। और क्रिस्टलाइन सॉलिड में जो, क्रिस्टलाइन सॉलिड में भी हम किसके बारे में पढ़ते हैं, आयनिक सॉलिड के बारे में। क्रिस्टलाइन सॉलिड में भी इस चैप्टर में जो फोकस किया गया है सिर्फ और सिर्फ आयनिक सॉलिड पे फोकस किया गया है। तो यहाँ पे कितना टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है इसको डिस्कस करते हैं। तो कितना टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, तो चार तरह का क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। क्रिस्टलाइन सॉलिड कितने टाइप का होता है, तो ये चार तरह का होता है क्रिस्टलाइन सॉलिड। ये चार तरह का होता है, कौन कौन? ये मॉलिक्यूलर सॉलिड होता है एक, मॉलिक्यूलर सॉलिड, आयनिक सॉलिड और मेटालिक सॉलिड और कोवलेंट या नेटवर्क सॉलिड, नेटवर्क सॉलिड। तो ये जो molecular solid, ionic solid, metallic solid और कोवलेंट सॉलिड, इसको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे डिटेल में, लेकिन हल्का सा इसको समझते हैं जो मॉलिक्यूलर सॉलिड क्या होता है। तो जो हम क्रिस्टलाइन सॉलिड में जो हम देखे थे लॉन्ग रेंज ऑर्डर आ रहा था और यहाँ पे रेगुलर अरेंजमेंट किसका हो रहा था, पार्टिकल्स का हो रहा था। तो अगर ये पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स है, अगर ये पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स है, जैसे SO2 है और भी I2 है, H2 है, ये सब क्या है, मॉलिक्यूल्स है। अगर ये कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या हो गया, मॉलिक्यूल्स, तो इसको हम क्या बोलेंगे, मॉलिक्यूलर सॉलिड। और एक पॉइंट यहाँ पे क्या है, जो मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूलर सॉलिड जो है ये क्या होता है, नॉन कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, ये क्या होता है, गुड कंडक्टर नहीं होता है। उसके बाद जो आयनिक सॉलिड है, आयनिक सॉलिड, आयनिक सॉलिड में क्या होगा, यहाँ पे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा, आयंस होगा। इसका एग्जांपल क्या है, SO2, I2, ये इसका मॉलिक्यूलर सॉलिड का एग्जांपल है। अब आयनिक सॉलिड होता है, जैसे ये क्या है, ये, ये इसका क्रिस्टल है तो यहाँ पे Na plus C L minus, N A plus C L minus, तो यहाँ पे क्या है, केटायन है और एनायन है। यहाँ पे इसका कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा, आयंस होगा। और ये जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होगा आयंस होगा, और यहाँ पे ये क्या होगा, गुड कंडक्टर होगा इलेक्ट्रिसिटी का। कब ये गुड कंडक्टर होगा, या तो मोल्टेन स्टेट में या फिर किस एक्वस स्टेट में। ये जो आयनिक सॉलिड है ये क्या होगा, गुड कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का होगा। कब होगा, मोल्टेन स्टेट या एक्वस स्टेट में। इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जब कोई पॉजिटिव दो चार्ज के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स या कूलम्बिक फोर्स। इसको क्या बोलते हैं, कूलम्बिक फोर्स या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो आयनिक सॉलिड में किस तरह का फोर्स होता है, कूलम्बिक फोर्स होता है या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बोल सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट सॉलिड क्या है, मेटालिक सॉलिड। अगर ये कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स मेटल एटम हो गया, जैसे ये Fe का क्रिस्टल है और ये Fe atom है कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे मेटालिक सॉलिड। इसको हम क्या बोलेंगे, मेटालिक सॉलिड। उसके बाद क्या है, तो कोवलेंट सॉलिड या नेटवर्क सॉलिड। तो अगर ग्राफाइट का आपको स्ट्रक्चर याद है, क्लास टेंथ में पढ़े होंगे, तो उसका जो स्ट्रक्चर होता है हेक्सागोनल ये रिंग होता है, और इसमें क्या होता है, ये एक सीट के फॉर्म में होता है, ये, ये सीट, ये सीट के फॉर्म में, सीट लाइक स्ट्रक्चर होता है इसका। और यहाँ पे ग्राफाइट में क्या होता है, जो कार्बन एटम जो अटैच होता है, ईच कार्बन एटम वो थ्री कार्बन एटम से ही अटैच होता है, एक उसका इलेक्ट्रॉन फ्री होता है। इस रीजन से क्या होता है, जो ग्राफाइट जो है वो क्या होता है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। वो क्या होता है, गुड कंडक्टर। और ऐसे ही हम बोले तो कोवलेंट सॉलिड क्या होता है, गुड कंडक्टर नहीं होता है, लेकिन ग्राफाइट ही क्या होता है, गुड कंडक्टर होता है। और ये इसको हम, इसका जो मॉलिक्यूल्स होगा वो जायंट मॉलिक्यूल होगा, लार्ज मॉलिक्यूल होगा, और इसमें कौन सा बॉन्ड होगा, कोवलेंट बॉन्ड होगा, कार्बन के बीच में हो सकता है, अ, सिलिकॉन के बीच में हो सकता है। तो यहाँ पे क्या होगा, नेटवर्क ऑफ बॉन्ड होगा, एक बॉन्ड नहीं होगा। अगर डायमंड का स्ट्रक्चर याद है तो डायमंड में ये क्या है, कार्बन, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, ये थ्री कार्बन से अटैच है। फिर ये कार्बन कितने से अटैच है, थ्री कार्बन से अटैच है। तो ये क्या है, ये है नेटवर्क सॉलिड का एग्जाम्पल। ये क्या है, नेटवर्क सॉलिड का एग्जाम्पल। और diamond good good conductor of electricity नहीं है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कौन है, ग्राफाइट। तो ये क्या है, क्रिस्टलाइन सॉलिड का चार टाइप्स है। तो एक एक टाइप्स को हम डिटेल्स में पढ़ते हैं। उसके बाद जो पीछे जो टेबल बना हुआ है उसको समझना है, जो उसमें क्या एग्जाम्पल दिया हुआ है, कैसे इसको हम याद करेंगे, तो वो सारा चीज़ हम टेबल को भी डिस्कस करेंगे। एनसीईआरटी में जो टेबल दिया हुआ उसके बारे में बात करें। मॉलिक्यूलर सॉलिड है, इसको फर्दर क्लासीफाई किया गया है थ्री टाइप्स में। पहला क्या है, नॉन पोलर, Non polar molecular solid, non polar molecular solid. तो non non polar molecular solid. उसके बाद क्या है? पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड। क्या है? Polar molecular solid. उसके बाद क्या है? पोलर, पहले non polar molecular solid, polar molecular solid, उसके बाद hydrogen bonded, hydrogen bonded molecular solid. तो ये क्या है? नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड, ऐसा मॉलिक्यूलर सॉलिड जो कि क्या हो, पोलर नहीं हो। तो इसका एग्जाम्पल अगर ले तो इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? आई टू हो सकता है। मॉलिक्यूल्स होगा, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा? मॉलिक्यूल्स। अगर ये एच टू मॉलिक्यूल्स है, आई टू मॉलिक्यूल्स है या सी एल टू मॉलिक्यूल्स है, तो ये नॉन पोलर मॉलिक्यूल है और इसका जो डायपोल मोमेंट क्या होगा? जीरो होगा। और इस तरह का सॉलिड को हम क्या बोलते हैं? मॉलिक्यूलर सॉलिड। और इसका एग्जाम्पल क्या है? I two, C L two, H two. Polar molecular solid का एग्जाम्पल क्या होगा? जैसे यहाँ पे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, अगर यहाँ पे क्या है, आर्गन का आइटम्स है, तो अगर सिर्फ आर्गन आइटम्स है और ये, ये भी एक तरह का या तो आइटम्स हो सकता है या तो मॉलिक्यूल्स हो सकता है जो कि नॉन पोलर हो, तो इसका एग्जाम्पल और भी हो सकता है, आर्गन हो सकता है, हीलियम हो सकता है। तो इसका जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा? आर्गन का होगा, हीलियम का होगा, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे? मॉलिक्यूलर सॉलिड। और ये क्या होता है? नॉन पोलर होता है। इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, ये किस तरह का फोर्स होता है? वांडरवाल फोर्स होता है। किस तरह का फोर्स होता है? वांडरवाल फोर्स होता है। डिस्पर्सन फोर्स बोल सकते हैं या लंदन फोर्स, डिस्पर्सन फोर्स या लंदन फोर्स इसके बीच में होता है। उसके बाद polar molecular solid, polar molecular solid का एग्जांपल क्या है? जैसे एच सी एल है, इसमें डायपोल मोमेंट होगा, net dipole moment not equal to zero, S O two, ये सब क्या है? पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड। इसमें कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट होगा और इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा ये डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा। इसमें क्या होगा? डायपोल डायपोल इंटरेक्शन। ये क्लास इलेवेंथ में आप पढ़े होंगे dipole dipole interaction, van der Waals forces के बारे में जो है उसमें आप पढ़े होंगे। तो ये इसमें क्या है? पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड में डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा और इसका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, इसका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा इससे स्ट्रॉन्गर होगा। और इसमें एक क्या पॉइंट क्या है, जो ये डायपोल डायपोल इंटरेक्शन वाला जो मॉलिक्यूल्स है इसका बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट इससे क्या होगा? ज़्यादा होगा। इससे मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा? ज़्यादा होगा। Next step, hydrogen bonded molecular solid. ऐसा सब मॉलिक्यूल्स जिसमें क्या हो, हाइड्रोजन बॉन्डेड हो। इसका एग्जांपल हम क्या लिख सकते हैं? आइस लिख सकते हैं या फिर एच एफ लिख सकते हैं। ये सब क्या है? ऐसा सॉलिड है जिसमें क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डेड है। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होता है? जैसे ये वाटर है, वाटर के बीच में क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। दूसरे वाटर के बीच में क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग।
तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ऐसा मॉलिक्यूलर सॉलिड जिसमें क्या हाइड्रोजन बॉन्डिंग है उसको क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग कितनी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कब होगा, जब highly electronegative atom fluorine, oxygen और नाइट्रोजन, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ये क्या है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, और ये अगर यहाँ पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है तो इसके बीच में क्या होगा, एक van der Waals force of attraction होगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जिसको हम क्या बोल रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्डेड। ये नाइट्रो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बीच में क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो इसका भी, ये भी क्या है, ये भी जो है so non conductor of electricity है। तीनों क्या है, नॉन कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो ये क्या हुआ, मॉलिकुलर सॉलिड। मॉलिकुलर सॉलिड में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स हो सकता है, ये तीन टाइप का होता है, polar molecular solid, non polar molecular solid और hydrogen bonded molecular solid. Non polar molecular solid का एग्जांपल अगर हम ले तो I T हो गया, आई टू हो गया, सी एल टू होगा, एच टू होगा, आर्गन हो सकता है, हीलियम हो सकता है। अगर पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड का एग्जांपल लें तो क्या होगा, पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड में एच सी एल हो गया, एस ओ टू हो गया, जिसमें क्या हो, नेट डायपोल मोमेंट है। हाइड्रोजन बॉन्डेड, अ, मॉलिक्यूलर सॉलिड का एग्जांपल क्या हो गया, एच टू ओ हो गया, आइस जिसको बोलते हैं, और फिर क्या हो सकता है, एच एफ हो सकता है, जिसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल है। ऐसा मॉलिक्यूलर सॉलिड जिसमें क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, अ, प्रेजेंट हो, तो उस तरह का सॉलिड को हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड। अब हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट टाइप क्या है, नेक्स्ट टाइप है सॉलिड। तो आयनिक सॉलिड को हम डिस्कस कर रहे हैं। आयनिक सॉलिड में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा कैसा होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। इसमें आयंस कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा, सबसे पहला बात इसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा, आयंस होगा। ये कैटायन और एनायन इसमें होगा प्रेजेंट। तो ये मॉलिक्यूलर सॉलिड इसमें क्या हो, कैटायन एनायन हो, आयंस हो, उस, उस, उस सॉलिड को हम क्या बोलेंगे, आयनिक सॉलिड। और इसका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है। इसका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा होता है। इसका एग्जाम्पल अगर लिखे आयनिक सॉलिड का, N A C L, K A C L, और भी एग्जाम्पल है। और ये जो होता है इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा होता है। ये मोल्टेन और, अ, एक्वस फॉर्म में ही क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। और नेक्स्ट सॉलिड को देखते हैं। नेक्स्ट सॉलिड क्या है, नेक्स्ट सॉलिड है मेरा, नेक्स्ट सॉलिड है मेटालिक सॉलिड। मेटालिक सॉलिड, तो मेटालिक सॉलिड में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स ये क्या होगा, मेटल एटम होगा। यहाँ पे क्या होगा, मेटल का एटम, ये कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स इसमें क्या होगा, Fe का एटम है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, मेटालिक सॉलिड। मेटालिक सॉलिड में क्या होता है, मेटालिक सॉलिड जो होता है ये क्या होता है, सॉलिड में भी है, और ये क्या होता है, ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। मेटालिक सॉलिड का एग्जांपल अगर लिखें, मेटालिक सॉलिड का एग्जांपल तो आयरन हो गया, कॉपर हो गया, जिंक हो गया, ये सब क्या है, मेटालिक सॉलिड का एग्जांपल। अब नेक्स्ट सॉलिड क्या है, कोवेलेंट सॉलिड। कोवेलेंट सॉलिड को हम कोवेलेंट सॉलिड या इसको नेटवर्क सॉलिड बोलते हैं। तो इसका एग्जाम्पल क्या है, ग्राफाइट है, ग्राफाइट है, डायमंड है। ये भी फर्दर डिवाइड होता है टू डायमेंशन नेटवर्क सॉलिड या थ्री डायमेंशन नेटवर्क, नेटवर्क सॉलिड। तो टू डायमेंशन में ग्राफाइट आता है, थ्री डायमेंशन में क्या होना आता है, थ्री डायमेंशन में आता है डायमंड। तो यहाँ पे जो ग्राफाइट है, ग्राफाइट एक सीट के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ये हेक्सागोनल सीट है, ये इसके लेयर के फॉर्म में ये एग्जिस्ट करता है। और यहाँ पे जो कार्बन एटम्स है वो कितने कार्बन एटम से अटैच रहता है, ग्राफाइट में क्या होता है, जो कार्बन जो है वो तीन कार्बन एटम से अटैच होता है, उसका एक इलेक्ट्रॉन फ्री होता है। इस इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के वजह से यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, इसके मूवमेंट के वजह से क्या होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है। और जो ग्राफाइट स्ट्रक्चर होता है ये कार्बन है, ये फर्दर थ्री कार्बन से अटैच रहता है। ये, ये हर कार्बन जो है फोर कार्बन एटम से अटैच रहता है। ये क्या है, ये नेटवर्क जैसा क्या हो गया, ये कार्बन यहाँ पे एटम के बीच में नेटवर्किंग होता है, नेटवर्क ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड होता है। तो इस तरह का कोवेलेंट सॉलिड को हम क्या बोलते हैं, नेटवर्क सॉलिड। इसका एग्जांपल ग्राफाइट्स और डायमंड, और भी एग्जांपल ले सकते हैं S I O two. S I O two में क्या होता है, एस आई ओ टू का अगर आपको स्ट्रक्चर याद होगा तो ये यहाँ पे इस तरह का S I O O S I O O, यहाँ पे ये सिलिकॉन, ये नेटवर्क के जैसा होता है। तो इसको भी हम क्या बोलते हैं, नेटवर्क सॉलिड। ये जो मॉलिक्यूल्स के बीच में नंबर्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड होता है, बहुत ज़्यादा कोवेलेंट बॉन्ड होता है, यहाँ पे नेटवर्किंग होता है, इसके वजह से इसको हम नेटवर्क सॉलिड, कोवेलेंट सॉलिड बोलते हैं। ये जो टेबल बना हुआ है उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। तो टाइप्स ऑफ सॉलिड लिखा हुआ है, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स लिखा हुआ है, बॉन्डिंग्स लिखा हुआ है, एग्जाम्पल है, और फिजिकल और इलेक्ट्रिकल और मेल्टिंग पॉइंट के बारे में डिस्कस किया हुआ है। तो पहला क्या है, मॉलिक्यूलर सॉलिड। मॉलिक्यूलर सॉलिड में क्या है, थ्री टाइप्स है, पोलर, नॉन पोलर और हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो इसमें जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होगा, मॉलिक्यूल्स होगा, और इसमें वीक, डिस्पर्सन फोर्स है। पोलर में देखें तो क्या है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है। इसका एग्जाम्पल लिखा हुआ है, तीनों का एग्जाम्पल लिखा हुआ है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग का वाटर, इसमें आइस लिखा हुआ है। तो उसके बाद आयनिक सॉलिड का एग्जाम्पल देखें, अगर कंडक्टिविटी देखें तो तीनों क्या है, ये इसका इंसुलेटर है। उसके बाद जो आयनिक सॉलिड है, आयनिक सॉलिड में क्या होता है, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आयंस, इसमें फोर्सेस क्या होता है, कुलम्बिक फोर्स होता है। मेटालिक सॉलिड में क्या होता है, मेटल होता है, मेटल का एटम होता है। Positive ions in a sea of delocalise electron, delocalise electron में पॉजिटिव आयंस होता है, इसी को इस तरह का बॉन्डिंग को मेटालिक बॉन्डिंग बोलते हैं। और यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा हुआ है iron, copper, Ag, magnesium. Conductors in solid state as well and molten state, ये मोल्टेन फॉर्म में भी और सॉलिड फॉर्म में, दोनों फॉर्म में क्या करता है, इसका कंडक्टिविटी होता है। उसके बाद नेटवर्क, नेटवर्क सॉलिड या इसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होता है, एटम्स होता है, इसमें कोवेलेंट बॉन्डिंग होता है। और इसका example S I O two, quartz, diamond, graphite, ये सब इसमें कंडक्टर कौन है, ग्राफाइट है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे, क्या डिस्कस करेंगे, crystal lattice and unit cell. Next topic को हम डिस्कस करेंगे क्रिस्टल लैटिस क्या होता है, यूनिट सेल क्या होता है। तो इसको समझते हैं, जो क्रिस्टल लैटिस क्या होता है, ये होता है तो regular arrangement of atom in three dimensional space. Three dimensional space में रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ आइटम्स को ही क्या बोलते हैं, क्रिस्टल लैटिस। क्रिस्टल लैटिस क्या बोलते हैं, regular arrangement of atoms in three dimension. जैसे एग्जांपल लेते हैं, क्या है यहाँ पे, क्रिस्टल लैटिस क्या है, regular arrangement of points in three dimensional space. जो पॉइंट्स है, जो पॉइंट्स है उसका थ्री डायमेंशनल अरेंज स्पेस में उसका रेगुलर अरेंजमेंट को ही हम क्या बोलते हैं, उसका रेगुलर अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, क्रिस्टल लैटिस। इसको हम क्या बोलेंगे, क्रिस्टल लैटिस। और इसमें जो पॉइंट्स होगा, जो इसमें पॉइंट्स है, इसमें जो पॉइंट्स है, इस पॉइंट्स को हम क्या बोले हैं? लैटिस पॉइंट। इसको हम क्या बोल रहे हैं? लैटिस पॉइंट या लैटिस साइट बोलते हैं। ये जो पॉइंट है उसको हम क्या बोल रहे हैं? लैटिस पॉइंट या लैटिस साइट। इस लैटिस पॉइंट और लैटिस साइट जो होता है ये क्या होता है? कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स। ये मॉलिक्यूल्स हो सकता है, एटम्स हो सकता है, आयंस हो सकता है। तो ये क्या होता है? पहले हम क्रिस्टलाइन, क्रिस्टल लैटिस हम समझे। क्रिस्टल क्या है? Regular arrangement of point in three dimensional space. Three dimensional space में रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ एटम्स को ही क्या बोलते हैं? Crystal lattice. अब क्रिस्टल लैटिस में जो एटम, यहाँ पे जो पॉइंट्स है, इस पॉइंट क्रिस्टल लैटिस में जो पॉइंट्स है उसको हम क्या बोल रहे हैं? वो क्या हो सकता है? कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हो सकता है। कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स में एटम, मॉलिक्यूल्स और आयंस, एटम्स, मॉलिक्यूल और आयंस। अब करेक्टरिस्टिक्स ऑफ हम क्या देखते हैं? Crystal lattice. Crystal lattice का क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स है? तो करेक्टरिस्टिक्स में क्या है? पहला पॉइंट क्या है? जो इसमें each point, each point in a lattice, in lattice is called lattice point. Lattice point बोलते हैं या लैटिस साइट बोलते हैं। हर पॉइंट लैटिस में उसको हम क्या बोलते हैं? लैटिस पॉइंट या lattice site. Each point, point in crystal lattice, each point in crystal lattice, lattice represent क्या क्या रिप्रेजेंट करता है? कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, एटम्स, मॉलिक्यूल्स और ions. Constituent particles, atoms, atoms, molecules और आयन। थर्ड पॉइंट क्या है? जो रेगुलर अरेंजमेंट है उसको अगर हम स्ट्रेट लाइन से हम ज्वाइन कर दें तो कोई वो ज्योमेट्री देता है, कोई एक ज्योमेट्री देता है, उस ज्योमेट्री को क्या बोलते हैं? ज्योमेट्री। उस ज्योमेट्री को क्या बोलते हैं? Geometry of lattice. Lattice is joined by, lattice is joined by straight lines. क्या करते हैं इसको? स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करते हैं और the to bring out, to bring out the geometry of lattice, geometry of lattice. तो इस, इससे पहले वाला केस में क्या है? हेक्सागोनल बन रहा था, तो ज्योमेट्री क्या होगा? हेक्सागोनल होगा। तो क्यूबिक भी ज्योमेट्री हो सकता है, कुछ भी ज्योमेट्री हो सकता है। तो ज्योमेट्री का मतलब क्या हुआ? जब जो पॉइंट्स है उसको हम जब कनेक्ट करेंगे तो ये एक रेगुलर ज्योमेट्री देगा, वो क्या होगा? लैटिस का ज्योमेट्री होगा। क्या होगा वो? लैटिस का ज्योमेट्री।
क्या क्रिस्टल लैटिस को हम समझ लिए। अब हम डिस्कस करते हैं यूनिट सेल। यूनिट सेल क्या होता है? तो यूनिट सेल क्या होता है, यूनिट सेल को अच्छा से समझने की कोशिश करेंगे। Portion, a smallest portion of crystal lattice, crystal lattice which when repeated, जब उसको रिपीट करते हैं, repeated in different direction, in different direction generates entire lattice, generate the entire lattice. Crystal lattice क्या था? क्रिस्टल लैटिस क्या था? Regular arrangement of atoms in a three dimensional space. तो जो क्रिस्टल लैटिस का जो स्मॉलेस्ट यूनिट है, जिसको रिपीट करके इंटायर क्रिस्टल लैटिस को बनाया गया है डिफरेंट डायरेक्शन में, उसी जो स्मॉलेस्ट पोर्शन को रिपीट करके इंटायर लैटिस को बनाया गया है, उस जो स्मॉलेस्ट पोर्शन है उसको हम क्या बोल रहे हैं? Unit cell. Unit cell का एग्जाम्पल ऐसे समझ सकते हैं, जो, जो इस जो समझ सकते हैं, जो ये रूम जो है, इस तरह का रूम क्या रिपीट करके पूरा बिल्डिंग को तैयार किया गया है। ये जो बिल्डिंग जो बना है similar types of unit cell, similar types of room से बना है। तो ये जो स्मॉलेस्ट पोर्शन है जिसको रिपीट करके पूरा जो बिल्डिंग तैयार किया गया है, इस रूम को हम क्या बोलेंगे? Unit cell. इस रूम को हम क्या बोलेंगे? Unit cell. तो यूनिट सेल को समझते हैं। एक क्यूब है, एक क्यूब है, इसको क्या किया गया है, इसको हम डिवाइड कर रहे हैं। एक क्यूब को हम डिवाइड करते हैं। एक क्यूब है, इसको क्या किए, यहाँ से हम डिवाइड किए, फिर यहाँ से हम डिवाइड किए, फिर इसको हम यहाँ से डिवाइड किए, फिर यहाँ से डिवाइड किए, फिर यहाँ से डिवाइड किए, फिर यहाँ से डिवाइड किए। तो इक्वली डिवाइड कर रहे हैं। जो इस ये स्मॉलेस्ट पोर्शन है इसको क्या कर रहे हैं, रिपीट करके पूरा ये क्यूब को हम जनरेट कर रहे हैं, पूरा हम यूनिट क्रिस्टल को जनरेट कर रहे हैं। तो ये स्मॉलेस्ट पोर्शन को ही हम क्या बोलते हैं, यूनिट सेल। यूनिट सेल क्या है, ये smallest portion of crystal lattice जिसको रिपीट करके इंटायर लैटिस को बनाया जाता है, जिसको रिपीट करके इंटायर लैटिस को बनाया जाता है। अब characteristics of unit cell. Unit cell एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, यूनिट सेल अकेला एग्जिस्ट नहीं करता है। जो unit cell surrounded by similar type of unit cell, जो ये एक यूनिट सेल है वो similar type of unit cell से सराउंड होता है। कोई भी यूनिट सेल का जो सराउंड होगा क्या होगा, similar type of unit cell से। तो कोई भी यूनिट सेल क्या होगा, सिंगल, सिंगल यूनिट सेल नहीं होगा, अकेला यूनिट सेल नहीं होगा। सेल है इसके जैसे हम समझ सकते हैं, ये जैसे ये एक रूम है, इसके बगल में भी एक इस तरह का रूम है, इसके जैसे ये रूम है, जैसे ये रूम है तो इसके बगल में भी एक रूम है सिमिलर टाइप का, ये रूम के इस साइड भी एक रूम है, इस इस रूम के इस साइड भी एक रूम है, इसके पीछे भी रूम है। तो ये क्या है, सिमिलर टाइप ऑफ रूम से क्या सराउंड किया हुआ है। इसके नीचे भी इस तरह का रूम है, इसके ऊपर भी इस तरह का रूम है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ यूनिट सेल, तो इसका क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, पहला एज, इसका क्या होगा, एजेस होगा, एजेस होगा। पहला कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगा, एज। तो यहाँ पे जो हम एज लेते हैं को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसको हम क्या लेंगे, इस, इसको हम ले रहे हैं ए बी और सी, जिस तरह हम ले रहे हैं उसी तरह लेना है। और इस, इस एंगल को लिख रहे हैं अल्फा, इसको क्या लिख रहे हैं बीटा, और इसको क्या लिख रहे हैं गामा, क्या लिख रहे हैं गामा, अल्फा बीटा गामा। तो इसका क्या होगा, पहला एज होगा ए बी और सी, इसका एजेस क्या होगा ए बी सी, और जिस तरह हम लिख रहे हैं उसी कन्वेंशन को यूज करना है। अल्फा बीटा ये anti clockwise, alpha beta gamma, और यहाँ पे ये जो ये है क्या, ए बी और सी, ये इस तरह हमको लेना है। इसका दो करेक्टरिस्टिक्स है, एक एजेज होगा, दूसरा इंटरफेशियल एंगल, इंटरफेशियल एंगल्स, ये क्या होगा अल्फा बीटा गामा। अल्फा किसके किसके बीच में है, बी और सी के बीच में है। गामा किसके बीच में है, गामा है ए और बी के बीच में, ए और ए और बी के बीच में क्या है गामा, और बी सी और ए के बीच में क्या है बीटा, सी और ए के बीच में क्या है बीटा।